जय हिंद दोस्तों, workout number 69 chest का workout करेंगे, upper chest, incline bench press with dumbbells. Start करते हैं, वीडियो को लास्ट तक देखना, एक्सरसाइज के प्रोसीजर को समझने की कोशिश करना। तो शुरू करते हैं, लाइट वेट से स्टार्ट कर रहा हूँ। हमें सबसे पहले incline bench 45 degree angle पे उसको रख लेना है और लोअर बैक में हम एक आर्क बनाएंगे डंबल्स। ये थोड़ी सी हमारी टक पोजीशन रहेगी, इसमें पीछे की तरफ नहीं आ जाएंगे शोल्डर पे। यहाँ अगर हम पीछे की तरफ ऐसे कर लेते तो हमारा शोल्डर एंगेज हो सक जाता है इसमें। तो हमें इस हल्की सी टक पोजीशन रहेगी लोअर बैक में arc. One two three four five. एक गलती हम क्या करते हैं, ऊपर जाके हम इसको मिला देते हैं, जिससे कि हमारी चेस्ट एंगेजमेंट ख़त्म हो जाती है और हमारी मसल उसमें एंगेज नहीं रहती, तो उससे कम फ़ायदा होता है। फ़ायदा तो होगा लेकिन कम फ़ायदा होगा। हमें पूरे थ्रू आउट the way मतलब अपनी मसल को एंगेज रखना और हमें यहाँ से नहीं करना, यहाँ से हमारे शोल्डर पे ज़्यादा इफेक्ट आता है जबकि चेस्ट की बजाय, लाइक दिस। ये गलत है, हमें हल्का सा टक रखना है इसको। जितना स्लो आप कर पाओगे उतना अच्छा होगा, जितना ज़्यादा वेट बढ़ाओगे धीरे धीरे प्रोग्रेसिव ओवरलोड जिसको बोलते हैं वो भी अच्छा होगा आपकी स्ट्रेंथ के लिए। और जो सबसे ज़रूरी है इसमें, इसके जो पहला सेट हम लगाएंगे वो लाइट वेट से लगाएं ताकि हमारी मसल एंगेज अच्छे से होने लग जाए और हैवी वेट को भी हम अच्छे से पर्टिकुलर मसल में एंगेज कर पाए। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू।